कुछ करके जाना मत जाना भाई, ये अमेंडमेंट जरूर करके चले जाना। Renting of residential dwelling for residential purpose जो है वो एग्जेम्प्ट होती थी। फिर इसके अंदर कुछ अमेंडमेंट आई थी और अब जो फाइनल सिचुएशन आपके एग्जाम के लिए वो मैं आपको बताने वाला हूँ, आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हमने क्या पढ़ा था कि अगर रेजिडेंशियल ड्वेलिंग को रेंट करते हैं रेजिडेंशियल पर्पस के लिए तो एग्जेम्प्ट होता था। फिर ये आया कि भाई साहब रेजिडेंशियल ड्वेलिंग को अगर रेंट करते हो और रजिस्टर्ड पर्सन को रेंट किया तो उस पर टैक्स लग जाएगा आरसीएम में, अनरजिस्टर्ड पर्सन को किया तो वो एग्जेम्प्ट है। अब यहाँ से एक दुविधा क्रिएट हो गई कि भाई साहब मैं तो जो है वो रजिस्टर्ड पर्सन हूँ, लेकिन मैं तो जगह रेंट पे ले रहा हूँ अपने घर बार के लिए, बिजनेस के लिए तो ले ही नहीं रहा हूँ, तो मुझसे आप जीएसटी क्यों ले रहे हो, वो भी आरसीएम के अंदर। तो गवर्नमेंट ने जो है इसको थोड़ा रैशनलाइज किया और बोला कि रेजिडेंशियल ड्वेलिंग अगर रेंट करते हो किसके लिए, रेजिडेंशियल पर्पस के लिए रजिस्टर्ड पर्सन को, रेजिडेंशियल ड्वेलिंग अगर रेंट करते हो रजिस्टर्ड पर्सन को उसकी पर्सनल कैपेसिटी में, यानी उसका बिजनेस से कुछ लेना देना नहीं है, तो वो एग्जेम्प्ट होगी। मतलब मैंने अगर भाई साहब एक घर जो है रेंट पे लिया यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ फरीदाबाद में, एक लाख रुपए महीने में उसका रेंट दे रहा हूँ और मैंने उसे अपने पर्सनल पर्पस के लिए, यानी कि अपने रहने के लिए, अपनी फैमिली के लिए जो है वो रेंट आउट किया है, पर्सनल कैपेसिटी में रेंट आउट किया है, तो वो एग्जेम्प्ट रहेगा, राइट। फिर उसके बाद अगर मैंने उसे अपने बिजनेस से रिलेट कर रखा है, मैंने अगर उसे अपने बिजनेस से रिलेट कर रखा है तो वो टैक्सेबल रहेगा अंडर आरसीएम, राइट। और अगर अनरजिस्टर्ड पर्सन है तो एग्जेम्प्ट ही रहेगा, और अगर कमर्शियल ड्वेलिंग थी तो भाई साहब वो टैक्सेबल ही रहेगा। एक मिनट अट्ठारह सेकंड के अंदर हमने खास अमेंडमेंट जो है कंप्लीट करी है। वीडियो को लाइक कर दो जल्दी से, लाइक टारगेट रखते हैं इसका सिक्स हंड्रेड लाइक्स का। चलो आपको दोबारा से एक बार रिवाइज करा दूँ। येस, तो अमेंडमेंट सिर्फ इतनी सी है कि रेजिडेंशियल ड्वेलिंग अगर रेंट पे चढ़ाते हैं एक रजिस्टर्ड पर्सन को और वो पर्सनल कैपेसिटी में लेता है तो वो एग्जेम्प्ट होगी, अदरवाइज जो है वो टैक्सेबल होगी आरसीएम में। अनरजिस्टर्ड पर्सन एग्जेम्प्ट रहेगा और कमर्शियल ड्वेलिंग जो है वो तो टैक्सेबल होगी ही होगी। आइए देन इसके बाद बात करते हैं हम लोग बच्चों रजिस्ट्रेशन के चैप्टर में एक छोटी सी अमेंडमेंट आई है, कोई काम की अमेंडमेंट नहीं है। आपको बस याद रखना है कि आप लोग रजिस्ट्रेशन के टाइम पे क्या करते थे, आप लोग जो है एप्लीकेशन देते थे, उसमें आप लोग अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी देते थे। अब ये लोग क्या कर रहे हैं कि अगर आप अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आपको देने की ज़रूरत नहीं है, आपका जो पैन आपने इनकम टैक्स अथॉरिटी के साथ जो है अपना बनवाया था उस टाइम पे जो आपका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर था, उसी पे जो है आप ओटीपी जो है आपके पास आ जाएगा, आपको एक्स्ट्रा मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी देने की ज़रूरत नहीं है। इसके पीछे का कारण बहुत बड़ा है, मैं उस डिटेल में नहीं जाना चाहूँगा, बट याद रखिए कि मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आपके जो पैन है उसी से जो है वो लिंक्ड है और उसी के पास जो है आपका ओटीपी आ जाएगा। याद रखना है कि अगर आपके मोबाइल के टाइम पे मोबाइल, अगर आपने पैन के टाइम पे मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी नहीं दिया था तो आपसे जो है ये मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी ले लेंगे। तो PAN link mobile and email address to be captured in form GST R G zero one and OTP based verification to be conducted at the type of verification. अब बात करते हैं ई इनवॉइसिंग में आई अमेंडमेंट की। ई इनवॉइसिंग आप लोगों को पता है धीरे धीरे सबके लिए मैंडेटरी करते जा रहे हैं। आपके एग्जाम के लिए जो लिमिट एप्लीकेबल रहेगी वो रहेगी कि भाई सब अगर एग्रीगेट टर्नओवर एक्सीड करता है टेन करोड़ से in any preceding financial year from seventeen eighteen onwards, तो आप लोगों के ऊपर जो है ई इनवॉइसिंग एप्लीकेबल रहने वाली है। ई वे बिल की आपको एक और अमेंडमेंट छोटी सी बता देता हूँ। ई वे बिल जो है आप लोगों को पता है कि भाई हमने मना कर रखा है कि jewellery, gold smith and silver smith wares and articles के लिए ई वे बिल जनरेट करने की जरूरत नहीं है, राइट। लेकिन आप लोगों को एक बात बता दूं कि ई वे बिल जो है अगर आप नकली ज्वेलरी ले जा रहे हैं भैया तो उसके लिए जो है वो जनरेट होगा।
यानी कि ई वे बिल ज्वेलरी पे क्यों आप लोगों को एग्जेम्प्ट किया था, मैंने आपको इसका लॉजिक बताया था। अब याद रखिए कि भाई लेकिन अगर नकली ज्वेलरी जा रही है तो उस पर ई वे बिल जो है वो जनरेट होगा, आप उसको जो है स्किप नहीं कर सकते हैं। अच्छा, देन एक छोटी सी अमेंडमेंट आई है किसको लेके, अगेन ई इनवॉइसेस को लेके। ई इनवॉइसेस में बहुत सारी एग्जेम्पशन दे रखी हैं डिफरेंट डिफरेंट एंटिटीज़ को। अब वहाँ पे एंटिटी को एग्जेम्पशन दे रखी है, तो सवाल ये उठा कि एंटिटी को एग्जेम्पशन है या जो जिस तरह की सप्लाई कर रहे हैं उनको एग्जेम्पशन है। फॉर एग्जांपल बैंक जो है उन्होंने बोला जी बैंक को एग्जेम्पशन है, तो बैंक को एग्जेम्पशन है, जो बैंक सर्विसेज देता है उसको एग्जेम्पशन है। यानी कल को अगर बैंक गुड्स भी सप्लाई करने लग जाए तो बैंक को उन सप्लाई ऑफ गुड्स पर भी एग्जेम्पशन मिल जाएगी या नहीं मिल जाएगी, सवाल ये उठा। तो भाई साहब इसका जवाब ये है कि देखिए जो आपकी ई इनवॉइस से एग्जेम्पशन हमने दे रखी है ना, वो हमने दे रखी है किसको, वो हमने दे रखी है एंटिटी को। कम ऑन, किसको दे रखी है, एंटिटी को। तो said exemption from generation of e invoice is for the entity as a whole, entity as a whole and is not restricted to the nature of supply being made by the entity, right. तो याद रखिएगा वो जो ई इनवॉइस से एग्जेम्पशन है वो किसको मिली हुई है, एंटिटी को मिली हुई है, ना कि किसी पर्टिकुलर उसकी सर्विस को मिली हुई है। और ये आपके एग्जाम में आ सकता है। मैं आपको इसका एक एग्जाम्पल बता देता हूँ। मान लीजिए एक बैंकिंग कंपनी है, वो सप्लाई ऑफ गुड्स भी कर रही है, फॉर एग्जाम्पल वो आ, बुलियन जो है वो सप्लाई कर रही है, तो उस केस में क्या वो बैंकिंग कंपनी इस बुलियन के ऊपर ई इनवॉइस जनरेट करेगी? आंसर इज नो, क्योंकि बैंकिंग कंपनी को क्या कर रखा है, एग्जेम्प्ट कर रखा है मैंडेटरी ई इनवॉइस से नोटिफिकेशन निकाल के, राइट। तो ये बात आपने ध्यान रखनी है। चलिए, तो ये हो गई एक छोटी सी बात। अब बात करते हैं हम लोग डायनेमिक क्यूआर कोड की। डायनेमिक क्यूआर कोड में भी दो छोटी छोटी सी बातें आप लोगों को बतानी है। नंबर वन, देखिए जनरली क्या होता है कि भाई साहब हिंदुस्तान में इनवॉइस जो है वो पेमेंट के बाद जनरेट किया जाता है कि भैया पहले पैसा दे दो उसके बाद जो इनवॉइस जनरेट कर देंगे। अब डायनेमिक क्यूआर कोड के अंदर जो है वो इनवॉइस की डिटेल फेच नहीं हो पाती, क्योंकि इनवॉइस तो तब जनरेट हुआ जब आपने पेमेंट कर दी है, है ना। डायनेमिक क्यूआर कोड आपने स्कैन करना है, उसके बाद आपने पेमेंट करनी है, इनवॉइस उसके बाद जनरेट होना है। तो यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को, गवर्नमेंट ने क्या बोला कि कोई बात नहीं, आप इनवॉइस नंबर DQR में नहीं डाल रहे हैं, मत डालिए, लेकिन आप जब भी कोई एंट्री बनाते होंगे अपने सिस्टम में तो वहाँ पे यूनिक ट्रांजैक्शन आईडी या फिर आप लोगों की कोई ट्रांजैक्शन की डिटेल जो है जनरेट होती होगी वो आपके डायनेमिक क्यूआर कोड में आना चाहिए, और वो ट्रांजैक्शन आईडी बेसिकली ब्रिज करेगा गैप को। कौन से गैप को? आपके डायनेमिक क्यूआर कोड और आपके जो इनवॉइस है उन दोनों को वो ब्रिज करने वाला है। यानी कि आपके DQR में अगर इनवॉइस नंबर नहीं है चल जाएगा, लेकिन आपके DQR में एक ऐसा ट्रांजैक्शन आईडी, ऐसा यूनिक नंबर जरूर होना चाहिए जो आपके डायनेमिक क्यूआर कोड को अल्टीमेटली किससे रिलेट कर पाएगा, इनवॉइस से रिलेट कर पाएगा। यानी वो ट्रांजैक्शन आईडी इनवॉइस से रिलेट होना चाहिए, राइट। होगा क्या, सोचिए, जब आप लोग एक ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, आपने डायनेमिक क्यूआर कोड जनरेट किया, आपने एक नई एंट्री बनाई होगी अपने सिस्टम में, तो एक यूनिक ट्रांजैक्शन आईडी क्रिएट होकर डायनेमिक क्यूआर कोड में चला जाना चाहिए। फिर जब आपने पेमेंट करी डायनेमिक क्यूआर कोड से, तो फिर उसके बाद जो इनवॉइस निकलेगा, जो इनवॉइस निकलेगा उसमें भी वो यूनिक कोड जो लिखा होगा, यानी यूनिक कोड और वो इनवॉइस जो है आपस में रिलेटेड होंगे और उससे वो डायनेमिक क्यूआर कोड से भी जुड़ जाएंगे, राइट। तो ये क्लैरिफिकेशन है कि देखिए इनवॉइस आफ्टर पेमेंट होता है जनरली। अगर आ, DQR में इनवॉइस नहीं है, डायनेमिक क्यूआर कोड में इनवॉइस नहीं है, no problem at all. Unique transaction in DQR is okay provided it is linked with the invoice. बस इतनी बात समझ लीजिए कि आपका यूनिक ट्रांजैक्शन आईडी जो है वो कंप्लीटली ओके है, बस याद रखिएगा कि वो किससे कनेक्ट हो जाए, आपके इनवॉइस से कनेक्ट हो जाए। अगली अमेंडमेंट क्या है डायनेमिक क्यूआर कोड से लेके, तो आप लोगों ने कई बार देखा होगा कि आप लोगों के पास कुछ वाउचर्स होते हैं, कुछ कूपन्स होते हैं। फॉर एग्जांपल आप डीकैथलॉन गए अपने डीएलएफ मॉल ऑफ इंडिया में और वहाँ पे जाके आप लोग जो है कुछ खरीदना चाहते हैं और आपके पास पहले से डीकैथलॉन का जो है वो मान लीजिए तीन हज़ार रुपये का एक वाउचर है और जो आपने सामान खरीदा वो आया बीस हज़ार रुपये का, तो आपको सत्रह हज़ार रुपये की जो है पेमेंट करनी है। अब डायनेमिक क्यूआर कोड कितने का जनरेट होगा, तो सिंपल सी बात है भाई, डायनेमिक क्यूआर कोड जो है आप सत्रह हज़ार का जनरेट करवा लीजिए, नो प्रॉब्लम एट ऑल। हाँ, इनवॉइस जो बनेगा वो बीस हज़ार का ही बनेगा, बस दो ही बातें, dynamic QR code remaining value का जनरेट हो जाएगा, इनवॉइस पूरी वैल्यू का बनेगा। देखिए, where the part payment of any supply has already been received through customer from the customer either in advance or by adjustment, या तो एडवांस में या बाय एडजस्टमेंट। एडजस्टमेंट कैसे, using a voucher, discount coupon etcetera, before the dynamic QR code is generated. तो part payment dynamic QR code से पहले रिसीव हो गई है, part payment dynamic QR code से पहले रिसीव हो गई है, चाहे एडवांस के थ्रू चाहे वाउचर के through. Then dynamic QR code में provide only the remaining amount payable, right. बीस हज़ार रुपये का सामान था, तीन हज़ार रुपये आपने कूपन से पे कर दिए, सत्रह हज़ार रुपये का डायनेमिक क्यूआर कोड जो है वो जनरेट होने वाला है। तो याद रखिए, पार्ट पेमेंट जो है जहाँ पे रिसीव हो चुकी है, पार्ट पेमेंट जो है वो जहाँ पे क्या बन चुकी है, रिसीव हो चुकी है थ्रू एडवांस और बाय एडजस्टमेंट, तो उस केस में आपका जो डायनेमिक क्यूआर कोड है वो सिर्फ किसका जनरेट होगा, रिमेनिंग अमाउंट पेबल जो है उसी का जनरेट होगा। हाँ, the details of total invoice value along with detail of cross reference of the part payment, यानी वो जो हमारा कूपन कोड था या जो एडवांस था वो हमारा कहाँ पे रिफ्लेक्ट होगा, टोटल इनवॉइस वैल्यू हमारा रिफ्लेक्ट होना चाहिए, and the remaining amount to paid should be provided on the invoice, ये इनवॉइस के अंदर रिफ्लेक्ट होना चाहिए। लीजिए, इस तरीके से फास्ट फास्ट मैंने पहले भी एक अमेंडमेंट की वीडियो बना के डाली थी, I hope आपने देख ली है। इससे पहले वाली अमेंडमेंट जो मई 23 में वीडियोस बनी थी ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उनको जरूर देख लीजिएगा। इस बार के अमेंडमेंट बहुत छोटी छोटी सी, और रखो विश्वास अपने ऊपर, पक्की बात पक्की बात कि आप लोग पास होने वाले हो। रख विश्वास, तू है शिव का दास, तो बेटा हो जाएगा पास, ठीक है, टेंशन नहीं लेने का बच्चों। आखिरी मोमेंट पे भी अगर आप ये वीडियो देख रहे हो पक्की बात है याद रह जाएंगे, और एग्जाम में अगर आ गया क्वेश्चन तो कर क्या होगे बढ़िया से। चलो, God bless you, bye bye, take care, God bless you.